किसान भाइयों, सरसों रबी की जो है प्रमुख तिलहनी फसल है। इसका जो हरा भाग होता है वो चारे के रूप में प्रयोग किया जाता है। इसके दानों से तेल खाद्य पदार्थों में प्रयोग किया जाता है। खली का प्रयोग मिट्टी में कीट नियंत्रण के लिए और अन्य तमाम जो है उत्पाद बनाने में प्रयोग किया जाता है। इसकी जो टहनियाँ हैं वो जलाने के कार्यों में आती हैं। ये सरसों का जो पौधा है बहुत ही महत्वपूर्ण जो है ये फसल है, जिसके संपूर्ण भाग प्रयोग किए जाते हैं। इस समय बदली का मौसम है, काफ़ी उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। बदली के मौसम में जो सबसे नुकसान पहुंचाने वाला कीड़ा है वो माहू कीट है। सरसों का ये बहुत ही प्रमुख कीट है। यह कीट रस चूसने वाला कीड़ा होता है और झुंड में किसान भाई इसको देख सकते हैं। ये एक से दो मिलीमीटर लंबा, गोलाकार अथवा अंडाकार और भूरे रंग का होता है, अथवा जिस भाग को ये कीट खाता है, अगर हरा भाग खा रहा है तो ये हरे रंग में भी नजर आता है। और इस कीट का जो प्रकोप है वो बहुत तेजी से जो है फैलता है, इसकी संख्या बहुत तेजी से फैलती है। जो पुष्प है, जो फलियां सरसों में दिखाई देती हैं, उसके ऊपर ये चिपक जाते हैं और पुष्प को और फलियों को, फलियों में जो दाने बन रहे होते हैं उन सब के रस को चूस करके वो उत्पादन को काफ़ी हद तक प्रभावित करते हैं। किसान भाइयों, इस कीट के नियंत्रण के लिए शुरू से ध्यान देने की ज़रूरत है कि इस कीट से कैसे हम अपनी सरसों की फसल को बचाएं। इसके लिए यदि किसान भाई समेकित उपाय अपनाते हैं तो निश्चित तौर पर अपनी सरसों की फसल को माहू कीट से बचा सकते हैं। करना यह है कि सरसों की बुआई जो है वो समय से करें। अक्टूबर में 15 अक्टूबर से 25 अक्टूबर तक यदि सरसों की बुआई कर देते हैं तो इस कीट का जो प्रकोप है वो सरसों की फसल पर नहीं होता है, वो फसल जो है हमारी बच जाती है। दूसरा, किसान भाइयों को करना ये चाहिए कि पीले रंग का ट्रैप आता है वो अपने खेतों में लगाएं। एक फीट लंबा, एक फीट चौड़ा, या तो दफ्ती ले लें पीले रंग का और उस पर सफ़ेद ग्रीस लगा दें, या आजकल बाजार में पीले रंग के ट्रैप जो है वो बने बनाए आ रहे हैं। 15 से 20 ट्रैप प्रति एकड़ की दर से यदि किसान भाई लगा दें तो उस पर जो है ये कीट बहुत आकर्षित होते हैं, उस पर चिपक जाते हैं और इस तरीके को अपना करके इस माहू कीट का नियंत्रण हमारे किसान भाई आसानी से कर सकते हैं। किसान भाइयों, इस कीट का जो है यदि प्रकोप 50 से 60 कीट प्रति 10 सेंटीमीटर में दिखाई दे रहा है तो तुरंत जो है दवाओं का छिड़काव करना चाहिए। इसके लिए किसान भाइयों को करना यह है कि पहले वो जैविक जो उत्पाद हैं उनका प्रयोग करें। आजकल बाजार में नीम के बहुत सारे उत्पाद उपलब्ध हैं। निमटा है, निम्बिसिडिन है, नीम गोल्ड है, अचूक है, नीम बाण है, तमाम नामों से जो है ये बाजार में नीम के बहुत सारे उत्पाद उपलब्ध हैं। इसकी तीन से चार मिलीलीटर मात्रा प्रति लीटर पानी की दर से घोल बना करके किसान भाई छिड़काव करते हैं तो इस कीट का नियंत्रण वो आसानी से कर सकते हैं। यदि ऐसा करने पर भी इस कीट का नियंत्रण नहीं हो पा रहा है तब किसान भाइयों को रसायनों का प्रयोग करना चाहिए। रसायनों में बाजार में बहुत अच्छे रसायन उपलब्ध हैं, जैसे इमिडाक्लोप्रिड है जो कि सत्रह दशमलव आठ एस एल करके आता है। इसकी जो है एक मिलीलीटर मात्रा प्रति दो लीटर पानी की दर से घोल बनाएं और इसको छिड़काव कर दें। या बाजार में लैम्डा साई हेलोथ्रिन नाम की दवा उपलब्ध है, इसकी एक मिलीलीटर मात्रा प्रति तीन लीटर पानी में घोल बना लें और इस दवा का यदि छिड़काव करते हैं, एक से दो छिड़काव दस से बारह दिनों के अंतराल पर, तो इस माहू कीट का नियंत्रण हमारे किसान भाई आसानी से करके अपनी सरसों की फसल को माहू कीट से बचा करके वो अधिक से अधिक उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।